नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग मत्स्य का चिन्ह, इंसान की हथेली पर बनने वाले मत्स्य के चिन्ह के विषय में जानेंगे। मत्स्य के चिन्ह इंसान के हाथों में इस प्रकार से बनता है, टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं से मिलने से इस प्रकार से, कहीं पर हम लोग इस प्रकार से भी देख सकते हैं, ऐसी गोल करके आकृति में इस प्रकार से, इस प्रकार से, तो आड़ी तिरछी रेखाओं के मिलने से मत्स्य का चिन्ह मिलता है। अब मत्स्य का चिन्ह का भाग्य रेखा पर क्या फल होता है? ऐसे तो इंसान के हाथों में मत्स्य का चिन्ह जो है अधिकतर जगहों पर यह शुभ फल देता है, कुछ जगहों पर यह अशुभ फल देता है, लेकिन ज़्यादातर जगहों पे मत्स्य का चिन्ह जो है शुभ फल देता है। अगर आपके भाग्य पर, भाग्य रेखा पर, सूर्य रेखा पर हो तो यह धन धन दिलाता है, सुख समृद्धि दिलाता है, समानता प्रदान करता है, आपको समाज में प्रतिष्ठा दिलाता है। अधिकतर जगहों पे यह शुभ होता है। कुल मिला के मत्स्य का चिन्ह अच्छा माना जाता है। अगर आपके हाथों में इस प्रकार से भाग्य रेखा मणिबंध से शुरू होकर ये शनि पर चले जाए, शनि पर्वत पर ही भाग्य रेखा जो शनि पर्वत पर ही पहुंचती है, कहीं से भी शुरू हो सकती है, ये हमने पिछले अंक में आप लोगों को बताया है। तो अगर भाग्य रेखा मणिबंध से शुरू हो जाए, यहाँ पहुँच जाए, तो मत्स्य का चिन्ह ये जनरली लोगों के हाथों में, पैसे वाले लोगों के हाथों में आपने देखा होगा कि ये इस इस क्षेत्र में बनती है, ये इस क्षेत्र में मत्स्य का चिन्ह बनता है। आड़ी तिरछी रेखाओं से मिलने से इस क्षेत्र में केतु, ये क्षेत्र होता है केतु का, यहाँ पर जनरली लोगों के हाथों में मत्स्य का चिन्ह देखा जाता है। ये चिन्ह जन स्पष्ट है, जिनके हाथों में ये साफ सुथरा और स्पष्ट हो, दोष मुक्त हो, तो वैसे लोगों के भी लाभ जो है सरकारी तंत्र से लाभ, ऐसा बोला माना जाता है कि सरकारी तंत्र से लाभ मतलब sarkari nokari हो सकती है या राज्य के द्वारा किसी कार्य में आपको लाभ हो सकता है, इस, इसमें माना जाए। आपके पास पैसों की कमी नहीं होगी, मतलब पैसों का रोटेशन होते रहेगा, आपके पास हमेशा पैसा रहेगा, सभी कार्य आपके आराम से होते जाएंगे, आप अपने मेहनत से आगे बढ़ेंगे। केतु पे मत्स्य का चिन्ह अगर भाग्य रेखा से बनता है, ऐसे लोगों को परिवार का सहयोग कम मिलता है। कुछ लोगों के हाथ में भाग्य रेखा मध्य से शुरू होती है, यह राहु का क्षेत्र होता है, इस स्थान पर भी मत्स्य का चिन्ह बनता है। अगर कोई अन्य रेखाओं के मिलने से आपके हाथ में मत्स्य का चिन्ह इस प्रकार से बन, बन रहा हो तो मत्स्य का चिन्ह यहाँ भी बन सकता है। इसका राहु के क्षेत्र में जो इसके हाथों पे शुरू होता है, ऐसे लोग के जीवन जो है बत्तीस से तैंतीस वर्ष तक संघर्ष में बीतता है। बत्तीस तैंतीस वर्ष के बाद ये लोग अपने बल पे, खुद के बल पे भाग्योदय करते हैं और अच्छी तरक्की करते हैं। ऐसे लोगों में सोचने समझने की शक्ति अत्यधिक होती है, वो अपना काम निकालने जानते हैं कि कहाँ हमें कैसे बात करना है, किस प्रकार बात करना है, लोगों को डील कैसे करना है, ऐसी इनमें खूबी पाई जाती है। ये अपने काम में, काम निकालने में माहिर होते हैं। ये समय और परिस्थिति के साथ अपने आप को आसानी से ढाल लेते हैं।
आपकी अगर भाग्य रेखा इस स्थिति से शुरू हो और शनि पे पहुँच जाए और मत्स्य का चिन्ह का एक अंश जो है आयु रेखा को छू दे तो ये अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आप उम्र के उस पड़ाव में ज़बरदस्त तरक्की करेंगे जिस पड़ाव में ये इसको छूता है। उम्र को भी अलग अलग बांटा जाता है। हमने एक अंक में चर्चा की है कि किस प्रकार उम्र को अलग अलग बांटों में, भागों में बांट के हम देख सकते हैं कि उम्र की किस स्थिति में वो लोग तरक्की करेंगे। हम इससे इसका अनुमान लगा सकते हैं। मत्स्य का चिन्ह अगर आपके हाथों में हृदय रेखा के ऊपर वाले क्षेत्र पे, इस इस क्षेत्र पे अगर बनता है मत्स्य का चिन्ह, तो इसका फल फिर कुछ अलग होता है। ऐसा माना जाता है कि जीवन के उत्तरार्ध, मतलब आप 50 वर्ष के पार आपके जीवन जो है यहाँ से शुरू होता है, उस समय आपका डेवलपमेंट को दिखलाता है कि उस समय आप तरक्की होंगे। अगर ये निर्दोष है, साफ सुथरा यहाँ मत्स्य का चिन्ह बन रहा है, बिल्कुल साफ सुथरा, आड़ी तिरछी रेखाएं अगर इसको काटती नहीं है, तो आपको कहा जाता है कि आपका जो है जीवन अत्यधिक तरक्की करेंगे, आपके पास बहुत सारा पैसा हो गया, आपकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी और आप अपने मन मनोयोग काम कर सकेंगे। कुल मिला के ये देखा जाता है कि भाग्य रेखा पर मत्स्य का चिन्ह जो है शुभ फल देता है। आप भी अपने हाथों में देख सकते हैं, चाहे वो मत्स्य का चिन्ह ऊपर बन रहा हो या मध्य में या नीचे बन रहा हो, थोड़ी थोड़ी भाग उसमें जो है थोड़ी बहुत परेशानियां होती है कुछ लोगों की, उसके साथ अन्य चीज़ों को भी देखा जाता है। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।